नमस्कार आप लोग N.E.S. जिचल टीवी देख रहे हैं और मैंने रे चौधरी आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ हमेशा से N.E.S. की कोशिश होती है जिससे मैं पहले भी कहता रहता हूँ कि गरामिन शेतर से जब कोई बच्चा निकल कर आगे आता है तो खुशी जो है वो बड़ी जादा होती है और इस समय मैं बिलकुल बॉर्डर के मातर एक किलो मिटर दूर मौझूद हूँ यह गाओं है गोल पतन जो की गंगोचक पंचायत में आता है और मैं आपको बता दूँ कि यह एक किलो मिटर बॉर्डर होने के नाते यहाँ पर जो बच्चे पड़ाई में जिससे आगे निकल कर आ रहे हैं उससे बड़ी खुशी होती है कल ही बारवी कक्षा का जेके बोर्ड का जो है वो रजल्ट जो है वो गोशित हुआ जिसमें मेरे साथ यह बच्ची जो खड़ी है दंचु शर्मा इसने एर्थ पुजिशन लेकर हमारे शेतर का नाम जो है वो रोशन किया है और यह कुछ छोटी बात नहीं होती है जब आप एर्थ पुजिशन ले रहे हैं नॉन मेडिकल इसके सब्जेक्ट हैं और दंचु शर्मा का परिवार यहां पर पूरा माजूद है और गंगोचक पंचायत की सरपंच मैडम लज्जदेवी यहां पर माजूद है उनको भी में खुशी हुई कि उन्होंने मुझे रात को ही कॉल कर दी कि हम लोग जो है उस बच्ची को मिलने के लिए जा रहे हैं उसे होसला वजाई देने के लिए जा रहे है उसके फ्यूचर की तो यहां पर सबसे पहले मैं दंचु से बात करूँगा दंचु कितनी खुशी है आप से जादा लगाव करता हो यहां सबी टीचर बराबर चलते थे नहीं सबी टीचर बराबर मेहनत करवाते थे अच्छे से पढ़ाते थे और एक चीज़ सबसे बड़ी पूछूँगा मैं लड़की ओप तो आपको सबसे जादा सब्से अच्छा कौन सा लगता है जहां म इतनी जादा कि अमीद नहीं थी थोड़ी कम थी थोड़ी कम थी पर मतलब उपर वाले साथ दे दिया अपर अभी कितने 97.8 है अठानवे प्रतीशत इसे मार्क्स जो हैं वो लिये हैं और कहीं बार लोग कहते हैं कि पढ़ने के लिए शहर जाना पड़ता है शहर में जाके पढ़ाई करने पड़ती है चीँ टूशन लेनी पड़ती है बच्चों के लिए बड़ा कुछ करना पड़ता है यह परिवार जो है यह बिलकल बॉर्डर स्थिक परिवार है और बाद गसेम्पल करें होती है कि इसमें जरूरत नहीं कि आपको बड़ी बड़ी जगा नाम रोशन किया है, मेरे साथ यहाँ पर सर्पंच मैम लज्यादेवी है, कितनी खुशी है आज कि जिस सरह से आपकी पंचायत की बच्ची ने आज पंचायत का नाम रोशन ही किया, पूरे शेतर का नाम रोशन कर दिया है। के लिए इधर आई हूँ मैं मेरा सवाल है का से जो बच्चे लट मस्ती करते हैं पढ़ाई नहीं करते हैं अपने माता पिता को परेशान करते हैं या जिसना से आध हम युवा देख रहे हैं नशे की और जो है वो लट लगी युवां की उनको आप क्या कहेंगे देखो बहु काज में भी वो अपना नाम रोशन का रही है इस लड़की ने गंगो चाक पंचायद का गोल पतन का और मर्ग स्कूल का भी नाम रोशन किया है हमारा जो गोल पतन गाउँ है जो बिलकुल जीरो लाइन पर है जहां बीजली और नेट वरकी बहुत प्राबलम रहती है मगर इसके पापा जो है वो भी किसान है ठीक है फिर भी इस बची ने उस किसानी नाते में निकल कर बहुत मेहनद किया और अच्छे अंका हासल की है जब मेरे को राज को पता चला कि बच्ची ने अच्छे नमबर लिये है मेरा खुशी का कोई टिकाना नहीं रहा मैं सुआ सब्सक्राइब करते हैं किस तरह से वो मैंनेज किया करते थे फ्रेंड से या किस तरह से फिर थोड़ा मतलब कर लेती थी मैंनेज फ्रेंड्स को कॉल करके मंगवा लिये सेंड बोलना उनको की सेंड कर दो मुझे फिर वहीं से पढ़ेती हुआ सबसे पहले मुझे बताओ आने वाले दिनों मुए दांचु कहां देखती है अपने आप तोर क्या बनना चाहती है जी अभी तो सिर्फ ग अपने जो अपने पास ज्यान है वह बांटना चाहती है बड़ अच्छा है मेरे पाद दांचु की ममी है किन्नी खुशी आज पहले मिये सनाओ है बद्धुशी है बद्धुशी है अजी बद्धुशी है बच्चीना मतलब कि आज दोस दिखा जो कि यहां सरपांच भी थे अपने हैं क्योंकि जो लोग शहर बैठे हैं गौन से उठाब गया हुआ है कोई शैर वाले शहरी नहीं थे गौब से उठकर शहरी गया थे इंही गाइप वालों की शहर बसाया हुआ और आज खुशी बहुत ज़ाद है तरक बच्टे चोटे बच्य हुआ करते थे और इनको वहां तक लेकर झाना प्र सरकार्द मैं पूछना चाहता हूं तो पिछली सरकारे भी बड़ी आई आज भी है यूटी है अगर यूटी के दौरान भी इन लोगों की नहीं सुनी गई तो कब सुनी जाएगी यह बॉर्डर बेल्ट जितनी भी है इन लोगों को जुरूरत है कि इनको एक कम से कम गाउं से उड़कर मैं शेर की बात ना करूँ पर यहां से जीरो लाइन से थोड़ा दूर इनको कोई चार-चार मरले का ही प्लाट दे दिया जाए ताकि कल को आने वाले दिनों में हालात खराब हों तो इन लोगों को इस तरह से परेशानियों का सामना न करना पड़े और जब दंचु शर्मा जैसी बच्चे यहां पर इस बाटर शेतर में रहते हैं तो इनको ग्रामिन मत समझीए यह बहुत आगे जाने वाले हैं यह मैं आपको जरूर अनियस के मादिम से हमेशा से कहता रहता हूं और पूरे परिवार को अनियस दिसल टीवी की टीम से मुबारक बाद भी देता हू और सरपंच लजय देवी का बड़ा शुक्रियादा करता हूं कि इस तरह से बच्चों की उसला वजाई करें क्योंकि इससे जो है कहीं ना कहीं कमपटिटिव होते हैं बच्चे आने वाले दिनों में इनके आस पर रोज गाउं से कोई बच्चा और भी बोलेगा कि यार मु बच्चे तरह जिस कोई एक्ष्चे.